अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, क्या हाल वाल हैं? ठीक हैं। आज की इस वीडियो में हम excel के अंदर if formula, nested if formula देखेंगे कैसे यूज़ किया जाता है। इफ़ और nested if को इम्प्लीमेंट करके देखेंगे। अच्छा, इफ़ कैसे काम करता है? इफ़ काम ऐसे करता है कि एक कंडीशन होगी, जो कंडीशन वो चेक करता है, अगर तो वो कंडीशन ट्रू हो तो एक स्टेप करेगा, अगर वो कंडीशन फॉल हुई तो नेक्स्ट स्टेप करेगा। इफ़ एक कंडीशन के बेस पे काम करता है, कंडीशन लेता है, अगर तो कंडीशन हुई ट्रू तो आपने कॉमे के बाद जो दिया हुआ वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा, अगर हुई फॉल्स तो कॉम तो उसके बाद जो आपने दिया हुआ है वो फॉलो हो जाएगा। देखने से ज़्यादा नज़र आता है। चलें जी, बिलफर्ज हमने कुछ डमी डाटा डाल देते हैं इसके अंदर ताकि हम इसके ऊपर इस फार्मूले का इस्तेमाल कर सकें। ये लें जी, अब ये देखें, ये है हमारा क्राइटेरिया। पासिंग क्राइटेरिया होता है मोमन 40%। अब अगर तो 40% या उससे ज़्यादा है तो पास है, अगर 40% से कम है तो वो फेल है। चलें जी, इफ़ लगा के देखते हैं, इक्वल इफ़, ये जब इफ़ आ जाए टैब का बटन दबा दिया करें। अब वो हमसे क्या मांग रहा है, सीखें भी साथ, रट्टा नहीं लगा रहे हैं हम, लॉजिकल टेस्ट। हम कह रहे हैं इसको देखो, इस सेल के अंदर वैल्यू को चेक करो, अगर ग्रेटर देन और इक्वल टू हो 40, अगर कंडीशन ट्रू हुई तो वो क्या करेगा। अब आप जो उसे बताएंगे वो करेगा। मैं उसे कह रहा हूँ लिख कर देना पास, डबल कोटेशन मार्क आपने बंद करने, ध्यान रखिएगा, फिर कॉमा। अब ये देखें, ये हाईलाइटेड है। अब क्या कह रहा है वो कि अगर कंडीशन फॉल्स हुई तो क्या करना है, तो आपने लिखना है फेल। ये लें जी दोस्तों, ये पास उसने लिख दिया। फार्मूला फिर चेक कर लेते हैं। हमने उसे कहा कि अगर इस सेल में वैल्यू ग्रेटर देन हो 40 या इक्वल टू हो 40 तो पास, अगर कंडीशन ट्रू हुई तो वो पास लिखेगा, नहीं तो फेल। अब इसी फार्मूले को हम ड्रैग कर लेते हैं। बड़ा सादा excel के अंदर काम करना। ये देखें जी, अब जो पास है वो पास, ये देखें इसके 25 थे, ये फेल हो गया। इसके नंबर हम बदल देते हैं, ये लें जी, फेल हो गया। इसको 40 कर देते हैं तब भी ये पास है, क्योंकि हमने फार्मूला ऐसे लिखा है 40 और greater than 40 then pass else fail. अब हमें क्या करना है, हमें ग्रेड निकालना है। आपको पता है ग्रेड मल्टीपल कंडीशंस होती हैं, मतलब अगर, अच्छा जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे इंप्लीमेंट करना है। अगर 80 से ज़्यादा है तो ए, अगर 70 से ज़्यादा है तो बी, अगर साठ सिक्सटी से ज़्यादा, more than 60 C, more than 50 D, more than 40 E, else fail. ठीक है, अब हमने ये जिस तरह से बोल रहे हैं उसी तरह से हमने इसे इंप्लीमेंट भी कर देना है।
इफ बात वही है, हमें बेसिक समझ आ गई है। दिस वैल्यू, इस सेल में वैल्यू ग्रेटर देन हो 90 कॉमा डबल कोटेशन मार्क में आपने लिखना है, याद रखिएगा A plus, double quotation mark मैंने बंद कर दिया, कॉमा। अब फिर इफ है, <clears throat> जिस तरह बोला था उसी तरह से, अगर 90 से ज़्यादा है तो ए प्लस, अगर 80 से ज़्यादा है तो ए। जिस तरह से बोल रहे हैं वैसे ही हमने इसे इंप्लीमेंट भी करते चले जाना है। हर बार इसी परसेंटेज को ही हमने चेक करना है ना। लॉजिकल टेस्ट तो हमारा यही है, ग्रेटर देन 80 कॉमा, इस बार हम लिखेंगे ए, डबल कोटेशन मार्क बंद कर दी, फिर कॉमा, फिर इफ, फिर इसी को चेक कर रहे हैं हम, comma if this one greater than 70 comma double quotation mark में बी, डबल कोटेशन मार्क बंद, comma if this cell greater than 60 comma double quotation mark C double quotation mark close comma this cell greater than 50, बल्कि इसको एक ही बार कर देते हैं हम, greater than 40 comma double quotation mark D double quotation mark बंद कॉमा। अब मैं इफ नहीं दे रहा, <clears throat> मैं कह रहा हूँ कि अगर 90 से ज़्यादा हो तो ए प्लस, 80 से ज़्यादा हो ए, 70 से ज़्यादा हो बी, 60 से ज़्यादा हो सी, 40 से ज़्यादा हो डी, इसके अलावा जो कुछ भी हो वो ग्रेड होगा एफ। मतलब ये एल्स कंडीशन शुरू हो गई मेरी, बात समझ में आ गई ना, वो सारा एफ ग्रेड में आ जाएगा। अब हमने जितने इफ खोले थे उतने बंद करने हैं, 1 2 3 4। अच्छा एक बात ध्यान रखें कि मैक्सिमम आप 7 इफ तक यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद आपको वी लुकअप का इस्तेमाल करना पड़ेगा, वो आपको समझाऊंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में कि वी लुकअप कैसे यूज़ करते हैं। चलें जी इसका रिजल्ट देख लेते हैं। आ, कहता जी कुछ गड़बड़ है, ग्रेटर देन सी, यहाँ पे गड़बड़ है, इफ नहीं लगाई हमने, ये गड़बड़ थी जी। चलें ये देखें जी बी ग्रेड आ गया इसका, क्योंकि इसके नंबर मोर देन 80 हैं। इसको हमने ड्रैग कर देना है, क्लिक करके छोड़नी नहीं है। देख लेते हैं अभी हम, ये देखें जी सारे ग्रेड निकला है। ये ए, ए प्लस किसी के नया चेक कर लेते हैं, इसको हम 91 मार्क्स दे के चेक कर लेते हैं। ये देखें जी ए प्लस आ गया।
जी दोस्तों, बात आप समझ गए हैं। हमने इस वीडियो के अंदर देखा इफ़ का फंक्शन कैसे इस्तेमाल करना है, nested if का फंक्शन कैसे इस्तेमाल करना है, हमने आपको करके दिखाया, प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करके दिखाई है आपको। हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें क्योंकि इसके अंदर एक्सेल के tips, tricks, formulas, function, student result card, pivot tables, formatting, each and everything discuss होना है। तो मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो बेल आइकॉन पे क्लिक कर लें ताकि वीडियो सबसे पहले आपको मिले। चैनल की वीडियोस को लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। अगर कोई इशू हो तो क्यूरी में पूछ सकते हैं। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।